नमस्कार, आपका स्वागत है Asia News India में। मैं पूनम आपके साथ। कांग्रेस सांसद राहुल गांधी ने महाराष्ट्र में सीट शेयरिंग को लेकर इंडिया में शामिल शिवसेना यूबीटी नेता उद्धव ठाकरे से बातचीत की। राहुल ने गुरुवार को उद्धव को फोन किया और करीब एक घंटे बात की। महाराष्ट्र में 48 लोकसभा सीटें हैं। उद्धव ठाकरे की शिवसेना, शरद पवार की एनसीपी और कांग्रेस महाविकास अघाड़ी अलायंस का हिस्सा है। तीनों पार्टियों के बीच 40 पर सहमति बन गई है। आठ सीटों पर मामला अटका हुआ है। इसमें छह सीटें मुंबई की है। सूत्रों की माने तो कांग्रेस छह में से तीन सीटों पर चुनाव लड़ना चाहती है। इसमें Mumbai south central, Mumbai north central और मुंबई नॉर्थ वेस्ट शामिल है। हालांकि उद्धव ठाकरे कुल अठारह सीटों पर चुनाव लड़ना चाहते हैं, जिनमें चार मुंबई की सीटें हैं। इनमें Mumbai south, Mumbai north west, Mumbai north east और मुंबई साउथ सेंट्रल शामिल हैं। शिवसेना ने 2019 के लोकसभा चुनावों में 48 में से 22 सीटों पर चुनाव लड़ा था। इनमें से 18 पर जीत हासिल की, जिसमें मुंबई की तीन सीटें शामिल थी। महाराष्ट्र की दो सौ अट्ठासी विधानसभा सीटों पर भी 2019 में चुनाव हुए थे। तब शिवसेना और भाजपा गठबंधन में थे। बीजेपी 106 विधायकों के साथ राज्य की सबसे बड़ी पार्टी बनी। शिवसेना छप्पन सीटें जीती। उसके बाद शिवसेना ने ढाई ढाई साल के लिए सीएम के फॉर्मूले का दांव चला, लेकिन बीजेपी नहीं मानी। इसके कारण विधानसभा चुनाव के कुछ महीनों बाद ही उद्धव ने भाजपा के साथ 25 साल पुराना गठबंधन तोड़ दिया। शिवसेना ने 44 विधायकों वाली कांग्रेस और तिरपन विधायकों वाली एनसीपी के साथ मिलकर महाविकास अघाड़ी बनाकर सरकार बनाई। उद्धव ठाकरे सीएम बने थे। जून 2022 में एकनाथ शिंदे और शिवसेना के उनचालीस अन्य विधायकों ने महाराष्ट्र के तत्कालीन मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे के खिलाफ बगावत कर दी थी। शिवसेना के दो हिस्से हो गए। महाविकास अघाड़ी गठबंधन सरकार गिर गई। एकनाथ शिंदे ने भाजपा के साथ मिलकर नई सरकार बना ली। भाजपा ने शिंदे को मुख्यमंत्री और देवेंद्र फडणवीस को उप मुख्यमंत्री बनाया। जुलाई 2023 में शरद पवार के भतीजे अजित पवार ने भी बगावत की। वे एनसीपी तोड़कर नौ विधायकों के साथ भाजपा शिंदे की सरकार में शामिल हो गए थे। पवार ने 2 जुलाई 2023 को महाराष्ट्र के दूसरे डिप्टी सीएम के तौर पर शपथ ली थी। इसी के साथ बने रहें Asia News India के साथ। धन्यवाद।